Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज हम क्या करा रहे हैं? आज हम करा रहे हैं चैप्टर का क्विक रिवीजन, यानी पूरा कंप्लीट चैप्टर का हम फटाफट रिवीजन कराएंगे। जो आज हम कराने जा रहे हैं वो है आपकी class, class 12th Hindi core की बुक है आरोह भाग 2, अध्याय है हमारा 6, नाम है उषा। ये एक कविता है। इस कविता को हम यहाँ पर पहले पहले कविता पढ़ेंगे, फिर उसके प्रतिपाद्य और सार को समझेंगे, उसके बाद कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे। इस चैप्टर का हम कंप्लीट एक्सप्लेनेशन और एनसीईआरटी सॉल्यूशंस पहले भी करा चुके हैं, तो उन्हें आप जरूर देख लीजिएगा, एक बार अच्छे से समझ लीजिए, तभी तो हम रिवीजन करेंगे। तो रिवीजन तब होता है जब हम अच्छे से कोई चीज़ को समझ जाएं। तो समझने के लिए उन वीडियोस को आप ज़रूर देखिएगा जिसमें हमने पूरा कंप्लीट जो है चैप्टर एक्सप्लेनेशन कराए हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। कविता क्या है? प्रात नभ था बहुत नीला शंख जैसे, भोर का नभ, राख से लीपा हुआ चौका अभी गीला पड़ा है। बहुत काली सिल जरा से लाल केसर से कि जैसे धुल गई हो, स्लेट पर या लाल खड़िया चौक मल दी हो किसी ने। नील जल में या किसी की गौर झिलमिल देह जैसे हिल रही हो, और जादू टूटता है इस उषा का, अब सूर्योदय हो रहा है। तो अब सबसे पहले हम ये समझा दें कि ये उषा होता क्या है। उषा वो समय होता है सूरज के निकलने का पहले का समय। आसमान में पूरब की तरफ से जहां से सूरज निकलता है वहां से आसमान में आप हल्की सी लालिमा देखोगे, सूरज नहीं दिखाई देगा। एक तरफ आसमान काला है, काला है क्योंकि अभी अंधेरा है, सूरज नहीं निकला तो अंधेरा है, काला हो रहा है, और पूरब की तरफ आसमान में धीरे धीरे लालिमा दिखाई देनी शुरू हो जाती है, सूरज से निकलने से उसकी आने वाला है इसलिए लालिमा दिखती है। तो वो समय होता है उषा का। और जब तक सूर्योदय नहीं होता, अर्थात जैसे ही सूरज निकलता है तुरंत उषा का समय खत्म हो जाता है और वो हो जाता है स्टार्ट समय प्रातः काल का। तो ये जो उषा का समय, उस समय आसमान एक तरफ काला है और एक तरफ से हल्की हल्की लालिमा आ रही है। तो अब आपके समझ में ये चीज आ गई कि उषा का समय कैसा होता है। अब इसके हम प्रतिपाद्य को समझते हैं। प्रस्तुत कविता उषा में कवि शमशेर बहादुर सिंह ने सूर्योदय से ठीक पहले के पल पल परिवर्तित होने वाली प्रकृति का शब्द चित्र उकेरा है। यानी कि जैसे जैसे चीजें बदल रही हैं वैसे वैसे चीजों को बताया है। हल्का सी लालिमा दिखती है तो क्या होता है, थोड़ी और लालिमा दिखती है तो भाई जैसे जैसे सूरज आएगा लालिमा बढ़ती जाएगी ना, तो लालिमा बढ़ रही है धीरे धीरे वो दिखाया। और एकदम से फिर क्या हुआ, सूरज निकल आया और उषा का जो जादू था वो टूट गया। तो पल पल यानी कि सेकंड्स में जो चीजें परिवर्तित हो रही हैं प्रकृति की, उसको शब्दों के माध्यम से एक चित्र हमारे सामने प्रस्तुत किया है शमशेर बहादुर जी ने।
कवि ने प्रकृति की गति को शब्दों में बांधने का अद्भुत प्रयास किया है। प्रकृति गतिशील है, हम सभी को पता है, सूरज का निकलना, डूबना, फिर तो इस तरीके से वो निरंतर चलता रहता है और इसी गति को उन्होंने शब्दों में बांधा है। कवि भोर की आसमानी गति को धरती के हलचल भरे जीवन से तुलना कर रहा है, इसीलिए वह सूर्योदय के साथ एक जीवंत परिवेश की कल्पना करता है। यानी कि सूर्योदय क्या है, हमें जीवन देता है। अगर सूर्य ना हो तो जीवन संभव नहीं है, ये हम सभी जानते हैं। तो सूर्य के माध्यम से हमको जीवन देने की जो बहुत ही निरंतर कोशिश है उसको शब्दों के माध्यम से प्रस्तुत भी कर रहे हैं। जो गांव की सुबह से जुड़ता है वहां सिल है, राख से लीपा हुआ चौका है और स्लेट की कालिमा पर चौक के रंग मलते अदृश्य बच्चों के नन्हे हाथ हैं। कवि ने नए बिंब, नए उपमान, नए प्रतीकों का प्रयोग किया है। तो अब कहने का तात्पर्य क्या है, इन्होंने जो उषा का समय है उसे कई माध्यमों से प्रस्तुत किया है। पहला क्या है, वहां सिल है, सिल पे केसर पीसा। अब सिल कैसी होती है, काली होती है। अब उस पे केसर पीस देंगे तो क्या होता है, केसर लाल लाल होता है। तो अब सिल है, काली सिल के ऊपर हल्की लालिमा, तो ये गांव का एक परिवेश हमारे सामने प्रस्तुत किया। फिर दूसरा है राख से लीपा हुआ चौका। जब रात में क्या कहते हैं खाना बनाया जाता है, सारा बनाने के बाद जो गांव में होते हैं वो जो चौका होता है उसको लीप पोत के एकदम साफ कर देते हैं। तो अभी उन्होंने क्या बोला कि राख से लीपा हुआ चौका अभी गीला है। कहने का तात्पर्य क्या है, मौसम में अभी नमी है, जिसके कारण से जो चौका लीपा गया था वो सूखा नहीं है। फिर उसके बाद स्लेट की कालिमा पर चौक के रंग मलते अदृश्य बच्चों के हाथ, तो इसके माध्यम से उन्होंने क्या प्रस्तुत किया है कि जो स्लेट होती है, काली होती है, उस पे बच्चे चौक, लाल चौक से लिखते हैं। तो उषा का उन्होंने इससे भी सिमिलैरिटी की कि बच्चे किस तरीके से छोटे नन्हे हाथ जो हैं वो स्लेट पर लिखते हैं। तो ये भी एक परिदृश्य हमारे सामने बहुत ही अच्छे से प्रस्तुत किया है। तो अब यहाँ पर हमको ये सारे बिंब, बिंब कैसे दिखा रहे हैं हमें, आप देख रहे हैं हमारे पास दृश्य बिंब भी है, हम्म हम स्पर्श बिंब, जो चौका गीला है वो हम स्पर्श बिंब से देख सक, कर सकते हैं। तो यहाँ पर नए नए बिंब भी उन्होंने हमारे सामने प्रस्तुत किए हैं। अब इस कविता के सार को समझते हैं, क्या बोला जा रहा है इस कविता में। कवि कहता है कि सूर्योदय से पहले आकाश का रंग गहरे नीले रंग का होता है, होता है ना गहरे नीले रंग का, क्योंकि कालिमा होती है। अब वो आकाश काला तो पूरा नहीं हो सकता, कैसे रहता है, बहुत डार्क कलर का, ब्लू, डार्क ब्लू जिसे बोलते हैं, तथा वह सफेद शंख सा दिखाई देता है। आकाश का रंग ऐसा लगता है मानो किसी गृहिणी ने राख से चौका लीप दिया हो।
सूर्य के ऊपर उठने पर लाली फैलती है। अब पूरा चौका लीपा हुआ है, ऐसा लग रहा है आसमान की वैसा लीपा हुआ है। अब धीरे धीरे सूर्य ऊपर आ रहा है तो लालिमा बढ़ रही है उसमें, जैसे काली सिल को किसी ने धो दिया हो। कैसा दिखा, कैसे दिख रहा है, जैसे काली जो सिल होती है उसको किसी ने धो दिया और उस पर लाल खड़िया मल दिया हो। नीले आकाश में सूर्य ऐसा लगता है मानो नीले जल में गोरी युवती का शरीर झिलमिला रहा है। अब यहाँ पर क्या हुआ, नीले आकाश में अब जल में भी आप देखेंगे तो लालिमा आपको जल में, जल में भी तो प्रतिबिंब दिखाई देता है। तो अब उसकी लालिमा से क्या होता है, पानी हिलता रहता है। तो अब हिलते हुए पानी में वो ऐसा दिखाई दे रहा है जैसे कोई सुबह सुबह स्त्री आई हो। स्त्री मतलब एक औरत जो है वो वहां पर आई हो, तो उसका प्रतिबिंब झिलमिला रहा, गोरी युवती का प्रतिबिंब झिलमिला रहा हो, ऐसा प्रतीत होता है। सूर्योदय होते ही उषा का यह जादुई प्रभाव समाप्त हो जाता है। अब जो उषा का जो इन्होंने बहुत ही सुंदर चित्र शमशेर बहादुर जी ने प्रस्तुत किया, वो जैसे जैसे ही सूरज निकला, सूर्योदय हुआ, सूरज जैसे ही आसमान में प्रकट हुआ, उषा का ये जादू टूट गया। जो इतना सुंदर परिदृश्य हम अभी तक उषा का देख रहे थे वो सारा एकदम से समाप्त हो जाता है, क्योंकि चारों तरफ उजाला हो जाता है और वो लालिमा गायब हो जाती है, जो कालिमा होती है वो भी गायब हो जाती है, सब गायब हो जाता है और उजाला हो जाता है। तो इसीलिए बोला कि जादू टूटा, उषा का जादू टूटा मतलब ये सभी कुछ समाप्त हो जाता है। तो ये हमारी कविता का प्रतिपाद्य भी था और सार भी, हमने दोनों समझाया। इस कविता को हम line by line, word by word पूरा हम आपको समझा चुके हैं पहले भी, तो उसे आप जरूर ध्यान से देखिएगा। अब इसी पार्ट से रिलेटेड कुछ प्रश्नोत्तर को देखते हैं। पहला प्रश्न क्या है, उषा कविता के आधार पर उस जादू को स्पष्ट कीजिए जो सूर्योदय के साथ टूट जाता है। अब हमें क्या करना है, उषा कविता में जिस जादू की बात हो रही है, किस जादू की बात हो रही है, उषा की ही तो बात हो रही है, उस जादू की बात हमें लिखनी है यहाँ पर जो सूर्योदय होते ही टूट जाता है। तो ये आप सभी इसको अपने अपने उसमें शब्दों में लिख सकते हैं, क्योंकि भाई जब कविता अगर हमें समझ में आ गई है तो उसे लिखने में हमें कोई भी ये दिक्कत पेश नहीं आएगी। तो यहाँ क्या है, सूर्योदय से पूर्व उषा का दृश्य अत्यंत आकर्षक होता है। भोर के समय सूर्य की किरणें जादू के समान लगती हैं। इस समय आकाश का सौंदर्य क्षण क्षण में परिवर्तित होता है। अब आप देखेंगे प्रकृति का जो भी दृश्य हो वो हर क्षण बदलता है, हर क्षण बदलता है। तो यहाँ पे उषा की बात आ रही है तो वो तो प्रति क्षण बदलेगा ही बदलेगा। यह उषा का जादू है। नीले आकाश का शंख सा पवित्र होना, नीला आकाश कैसा, शंख जो है हम लोग पूजा में रखते हैं तो वो पवित्र माना जाता है। उसी तरह नीला आकाश कैसा लग रहा है, शंख जैसा पवित्र लग रहा है।
काली सिल पर केसर डालकर धोना, यानी कि जो है सिल पर केसर पीसी है और उसको धो डाला है, उसके समान बताया है। काली स्लेट पर लाल खलिया खड़िया मल देना, बच्चों छोटे छोटे नन्हे हाथों द्वारा जो काली काली स्लेट होती है उस पर खड़िया मल दी जाती है, ऐसा आसमान प्रतीत हो रहा है। नीले जल में गोली गोरी नायिका का झिलमिलाता प्रतिबिंब आदि दृश्य उषा के जादू के समान लगता है। तो वो परिदृश्य भी कैसा लग रहा है? उषा के जादू के समान लग रहा है। सूर्योदय होने के साथ ही दृश्य समाप्त हो जाता है। सूर्योदय जैसे हुआ दृश्य समाप्त हो गया। तो अब जो भी चीज आप, अब आप इसको अगर आप अपने शब्दों में लिखना चाहोगे तो कविता के शुरू से लेकर अंत तक जो जो परिदृश्य परिवर्तित हो रहे हैं उन्हें आप लाइन वाइज अपनी भाषा में लिख सकते हैं। उसको आपको ऐसे करना है। अब है प्रश्न संख्या दो, स्लेट पर या लाल खड़िया चौक मल दी हो किसी ने, इसका आशय स्पष्ट कीजिए। स्लेट पर या लाल खड़िया मल दी हो, स्लेट पर किसी ने लाल खड़िया मल दी हो। अब इससे कवि हमको क्या कहना चाहता है आपको ये बताना है। कविता हमने समझाई है तो उसको कैसे लिखेंगे देखिए। कवि कहता है कि सुबह के समय अंधेरा होने के कारण आकाश स्लेट के समान लग रहा है। स्लेट कैसी होती है? काली होती है ना, तो वो कैसा लग रहा है? स्लेट के समान काला लग रहा है। उस समय सूर्य की लालिमा युक्त किरणों से ऐसा लगता है। अब सूर्य की युक्त जो लालिमा आती है तो उससे क्या लगता है कि जैसे किसी ने काली स्लेट पर लाल खड़िया मल दी हो। तो आसमान काला तो वो स्लेट हो गई, सूर्य की लालिमा क्या हो गई? वो हो गई लाल चौक खड़िया। कवि आकाश में उभरे लाल लाल धब्बों के बारे में बताना चाहता है। तो लाल लाल लालिमा जैसे ही आती है, आप देखेंगे कभी भी उषा का परिदृश्य आप लोगों ने देखा होगा तो कैसा होता है, उसी तरीके से उस लालिमा के बारे में जो है कवि बता रहे हैं। प्रश्न संख्या तीन है, क्या है? भोर के नभ को राख से लीपा गीला चौका की संज्ञा दी गई है, क्यों? भोर का जो नभ है यानी कि सुबह सुबह का जो आसमान है उसे कैसा बताया गया है? राप राख से लीपा और गीला हुआ, गीला गीला बताया गया। ऐसा क्यों किया गया है, क्या कारण है इसका? तो क्या है, कवि कहते हैं कि भोर के समय ओस के कारण आकाश नमी युक्त और धुंधला होता है, क्योंकि आप देखते हैं ना हल्का हल्का सा फॉगी होता है, हम्म, तो वो धुंधला सा लगता है और नमी रहती है एटमॉस्फेयर में, ओस रहती है ना तो वो नमी रहती है, इसीलिए उन्होंने इस चीज को बोला है कि राख से लीपा हुआ चौका अभी गीला है। अर्थात कहने का तात्पर्य क्या है, एटमॉस्फेयर में नमी है। राख से लीपा हुआ चौका भी मटमैले रंग का होता है। जब उसको जब चौका लीपा जाता है ना तो मिट्टी होती है, मिट्टी जब गीली होती है तो कैसी डार्क कलर की हो जाती है, सूखने पे लाइट होती है ना, तो चौका भी कैसा गीला रहता है। दोनों का रंग लगभग एक जैसा होता है, आसमान का और गीले चौके का रंग एक जैसा रहता है। होने के कारण कवि ने भोर के नभ को राख से लीपा गीला चौका की संज्ञा दी है। दूसरे चौके को लीपे जाने में वह स्वच्छ हो जाता है, इसी तरह भोग का नभ भी, भोर का नभ भी पवित्र होता है। अब जब पूरा दिन खाना बन जाता है, खाना बनने के बाद उसको साफ करके लीप दिया जाता है, तो अब वो जो लिपा हुआ जो चौका होता है वो साफ स्वच्छ एकदम निर्मल लगता है, बहुत प्यारा लगता है देखने में। तो उसी तरीके से क्या होता है, भोर का नभ भी बहुत ही ज्यादा स्वच्छ लगता है, साफ सुथरा एकदम सा लगता है। अब प्रश्न संख्या चार है, चार में क्या दिया गया है, उषा कविता में भोर के नभ की तुलना किससे की गई है और क्यों। अब किस किस से की गई है आपको वो सभी बताने होंगे और क्यों की गई है उन सब के रीजंस भी आपको बताने पड़ेंगे। तो क्या दिया, उषा कविता में प्रातःकालीन नभ की तुलना राख से लीपे हुए गीले चौके से की गई है। इस समय आकाश नम और धुंधला होता है, इसका रंग लाख से लीपे हुए चौके जैसा मटमैला होता है। जिस प्रकार चूल्हा चौका सूखा सूख कर साफ हो जाता है, उसी प्रकार कुछ देर बाद आकाश भी स्वच्छ और निर्मल हो जाता है। तो इस तरीके से उन्होंने एक से कल्पना की है, फिर स्लेट से भी करी है, स्लेट से करी है, सिल से करी है। तो जो जो चीजें जिस जिस तरीके से हैं आप उन उन तरीके से यहाँ पर पैरावाइज एक एक करके एक्सप्लेनेशन दे सकते हैं। तो एक का भी दे सकते हैं, अगर उन्होंने बोला दो से तुलना करनी है तो आप दो की तुलना भी बता सकते हैं। तो इस तरीके से आपको आंसर्स करने हैं। आपके किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए तो उसको करना है। देखिए क्वेश्चंस कई तरीके से इधर उधर करके पूछे जा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि जो हमारी एनसीईआरटी बुक में दिए गए हैं वही क्वेश्चंस पूछे जाएं। तो आपको सबसे पहले पोएम अच्छे से समझनी है, तो इस पोएम का डिटेल एक्सप्लेनेशन भी करा चुके हैं, तो उनको आप ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर ये चैप्टर खत्म हो गया हमारा। लेकिन अब ये जो One Shot Revision है सिर्फ हिंदी में ही नहीं, बाकी सभी सब्जेक्ट्स में आपके लिए रेडी किए जा रहे हैं। तो ये आपको मिलेंगे कहाँ, इसके लिए आपको आना होगा हमारे चैनल magnetsbrain.com पे। जब आप यहाँ पर आएंगे तो देखेंगे कि वन शॉट करके यहाँ पर दिया है, इसे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही One Shot Revision के सभी क्लासेस आपके सामने आएंगे। देखेंगे आप नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ सभी सामने। तो आप टेंथ में, सॉरी आप ट्वेल्थ में कर रहे हैं, तो जैसे ही आप ट्वेल्थ में यहाँ पर क्लिक करेंगे, ट्वेल्थ क्लिक करते ही आपके सामने क्या होगा, आप ये देखेंगे कि इसका फुल चैप्टर, सभी सब्जेक्ट आपके सामने आ जाएंगे ट्वेल्थ के, जितने भी सब्जेक्ट कराए जा रहे हैं। तो जो भी सब्जेक्ट को आपको रिवाइज करना है या आपका जो भी एग्जाम होने जा रहा है उससे रिलेटेड आपको पढ़ना है, तो आप वो सब्जेक्ट क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने क्या हो जाएगा, उसमें जितने भी वन शॉट, जितने भी चैप्टर्स हैं सभी अवेलेबल हैं। आप चैप्टर क्लिक करेंगे, आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। वीडियो देखिए और अपने रिवीजन को कंप्लीट करिए। लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। क्यों? क्योंकि जब आप ये करेंगे तभी तो हम आपके लिए नई नई चीज़ें और भी लेते आते रहेंगे। Thank you for watching, bye bye.